नमस्कार दोस्तों मैं हूँ रोईताप की अपने यूटूब चैनल रोईत रेवलूशनरी फार्मर में आपका सवागत है वीडियोज के माध्यम से मेरा एक बहुत ही कठीन परियासत जो अमारी देशी गोवन्स है उसका ज्यादा से ज्यादा विकास होशके तो आज जो आप इस वीडियो के अंदर ये देशी गोवन्स देख रहे हैं ये तकरिव आज तीन दिन की ब्याई हुई है और इसकी अडर की क्वाल्टिक काप इसे आंदार है ये आप इस वीडियो के अंदर बिल्कुल साप देख सकते हैं और तक्रिवन तक्रिवन 12 किलो दूद के आसपास इसकी दूद की समता रहेगी जो अब फिलाल तीन दिन की ब्याई है और अब फिलाल इसको 8 किलो दूद तियार है तो बहुत ही चान्त सवाव की अरियान देशी गोवन्स है ये देखो इसकी अडर की क्वाल्टी काफी दे रही है जो इसके थनपासो का गैप है काफी स्यांदार है जो आमें बहुती कम देखने को मिलता है और इसके नीचे मेल काफ है जो की फोर सेल के लिए एविलेवल कराई जा रही है और इस वीडियो के अंदर इसकी लाइम मिलकिंग भी आपको दिखाई जाएगी ये दे इंट्रेस्टिड बायर्स है वो इस गाई को परचेज करना चाहते हैं तो वो अठाण में 174, 35, 125 पर कोंटेक्ट करके इस गाई के बारे इम फुल डिटेल्स ले सकते हैं बहुती स्यांत सवाव की अरियन देशी गोवन्स है इसकी अडर की क्वाल्टी काफी स्यांदार है ये बिल्कुल आप इस वीडियों से आप देख सकते हैं ये देखो बिल्कुल बलैक ये नोज है इसकी ये इसकी अब लाइब मिल्किंग आपको दिखाई जाएगी नीचे प्योर अरियाना देशी नसल का ये मेल काफ है तक्रीवन तक्रीवन अब 8 किलो दूद इसको तियार है जो अमारे इंट्रेस्टिड वायर्स है वो बलकि 3-4 टाइम की इसकी लाइब मिल्किंग करके लिए जाए सकते हैं ये देखो बिल्कुल खली बल्टी भी आपको दिखा दी गई है जाए सकते हैं चाए सकते हैं ये जाए सकते हैं ये पनाव राओ ये जाए बल्टी वास्ण्व दूणिए झाल कि अजय सकते हैं यह देखो तक्रीवन तक्रीवन इसकी लाइ मिलकिंग हो चुकी और बच्चे के लिए काफी अच्छा दूद छोड़ा गया है तक्रीवन तीन सटे तीन किलो दूद इसका निकाल लगाया बच्चे से अलग